कांड ग्यारवा प्रेम नाल गांदा है मेरो सुन्दर कहो मिले कित गली एह नदी दे रुखनू जा रहा सी कि एक मुसल्मान ने कहा साई इदर ना जाई पत्न दे दोवे नाक के सिखा मले होई हन और ओना दी फाउज लंग रही है तुसी उदर ना जाना मता छोलेया नाल कुण वांगू पिस जाओ साई मरदूद सिख बंदे साई दे किदर जावे फिर मनुख साई जी ओह हेटली पगडंडी पै जाओ तद तुसी एक टिकाने पहुचोगे जित्थे दो चार बेडियां वाले मलाह लुक के जा बैठे हन और उत्थों किसे बेड़ी विच बैठ के पार हो जाना साई कोई होर भी इस रस्ते गया है मनुख जी अल्ला वाले तो हाथों अगे ही अगे एक मुगल कबीले समेत लंग जा है मैं इत्थे इसे करके खलोता हा जे कोई बंदा रवदा पार होना चाहे ता उसनू एदर कलना ते सिखा तो बचा देया साई पत्तन उत्ते सिपाही हुन दे हन मनुख ओ सिखा ने आउंदे सार अंदर टक दिते हन फकीर हुरी सिखा दे नाम थो अजेहे डरे जो टट्टू ते पाल की मार उसनू पए पादिता अर चाटपट पत्तन उत्ते पहुंच गे अगो की देख दे हन की एक बेडी है और उस दा पूर पूरा हो गया है लगे मेंनता करन वास्ते अल्ला पाक दे मेंनू भी बिठा लो उस बेडी विच एक सरदार ते बेगम दा डूला सी कुछ कोडे अते नौकर चाकर वी सन अमीर ने ता साई दी एक नमनी पर मला लोकी फकीर थों बहुत डर दे हन क्योंकि ओना नू निश्चा हुंदा है के फकीरा नी बद्धुआ नाल बेड़े डूट जान दे हन गल कादी मला दे कहन पर विचारे नू था मिल गई टट्टू वे एक नुकरे खड़ा कर दिता ते मला ने साई दा नाव ले बेड़ा ठेल दिता इस वेले अकाश विच किते किते बदल संड और पौण सहजे सहजे वगरी सी फकीर हुरी मस्ती विच आके लगे कुरान शरीफ दिया आयता गाउन ओस मस्ती विच किते एह टपा भी गाउ गए मेरो सुन्दर कहो मिले कित गली साच मुच ऐस वेले नदी दा समा बदल दी मौज हवा दे ठोके ते फकीर दी मस्त ले एक जादू सी सारे जणे मस्त हो गए और फकीर उते डाडे प्रसन होए अमीर हुरी वी सरूर विच सिरहलाउन लग पे पर बेगम साहिब नो खबरे की वेराग आया के अजेहा डूंगा और दर्द पर रेया होया ठंडा साह लेया के साई हुरी मस्ती पुल के तरबक उठे और लाहौल वला कुवत पकारन लग पे पर अमीर एहाल वेक के बोलेया साई जी खैर महर है तुसी गावी चलो छेकडला टपा जरा फेर लाए नाल साई होरा ने फिर सुर लाई ते हुक गावी फिर बेगम साहिब ने हुका परेया और नाल ही एह गल मोह निकली शोक होन फकीर होरी सब बे राग छड़ के अमीर नो आखन लगे तु काफर है जो बीवी नो तंग रखता है खुदा पाक दा हुकम आपनी औरत उत्ते सकती करना नहीं अमीर ने उसनो बहुत कुछ समझाया परसाई होरी बेत तुकियां लाई गए कन डोले वल सन मो अमीर वल सी पल पल मगरों डोले विच्चों सी सी दी दर्द परी सौ निकले कुछ चिर मगरों फकीर हुरी अक्खा मीट गए किना चिर एउं बैठे रहे जिकर जोगी समाधी लाउंदा है फिर अक्खा खोल के बोले सरदार साहिब इस डोले विच्च आप दी तीवी नहीं गैर आउरत है और ओस दे हत पैर बद्दे हुए हन एह असा गैब दे इलम नाल डिठा है अमीर अचंबा रह गया और पैरी हत लाके बोलेया हे वली साहिदे तू ता गुज्जा लाल निकलायो पल मगरो पाउन फराटे मारवी वगण लगी लहरा ने जोश मारया बेडी हेट हुटते होन लगी होन ता सारे साहिदे पैरी पए कि कोई रेख विच सेख मारो और बेडी नू डुबणों बचाओ साहिजी बोले देखो दोले विच जो औरत है उस दे बंद खोल देओ दोले विच जो ओस नू कर लओ अते डोली नू नदी विच सुट देओ मेरा टट्टू ते आपना कोडा छड के बाकी सब बोज ते चीजां भी नदी विच सुट देओ जान वड़ी प्यारी चीज है एक पल विच हुकम दी तामील हो गई फकीर जी ओस इस्तरी दी जो डोले व निकली सूरत वेख के बोले अल्ला बंद खोलो एता बंदगी वाला चेहरा है जल्दी करो हुन हवा ही कुछ कटी ते पार वी हॉला हो गया बेडी वी टिक के तुर पई और कुछ चिर्मगरो कंडे आग लगए कंडे ते पहुचके एक खुली थां उतारा कीता गया चार कोहार ते सवार पेंड नूकल ले गए के कोई डोला होर लेऊन ते कोणे आदा बंदुबस्त करन और खान पीरदा समान भी लियाओ आप अमीर साहब दी दरी पर एक पेचवान रखके तकीए दा तोला के बैठ गए ते कमर कसा खोल के अगे रख लेया तीवी सामने बैठी शोक समुंदर विच डूबी होई सी और एक पासो साही जी बैठे फेर गाउन लग पे जद कुछ को गाउ चुके तद तीवी बोली साही जी तुसी राबदे तरस वाले बंदे देश दे हो साटा न्या करना साही होरी बोले वाह वाह तु आपना समाचार कहो ताथ उस इस्तरी ने सारा हाल सुनाया के एहो अमीर एक बन विच कायल प्यासी मैं इस दी महिना दिन मावा तो वद के सेवा किती हुने मैंनू कैद करके ले चलिया है अमीर ने उत्तर दिता के मैं ओस सेवा दा हक देन लग दा हां के एस नू आपने मालक दी बेगम बना के एड़े वड़े मुरातबे चाणना चांदा हां दोहां दी गाल सुन के साई हुरी हस पई और आखन लगे हे बीबी तुन चूठी है ते सरदार सच्चा है जा एह गल तीवी ने सुनी ता अखां विच लहू पर आया साई हुरी ता किसे सोच विच डूब गए सन ते सरदार साहिब भी एक हुलारा लेके मस्त जहे हो रहे सन उस शेरनी ने उस क्रोध दी अग विच पड़क के डाड़ी फुर्ती नाल उठके सरदार दे कमर कस्य दी तलवार जो अग्गे पई सी म्यान विच चो खिच लई और सूत के एउं खड़ो गई के मानो दुर्गा दैतां दे संगार नो खड़ोती है ओ हक्का बक्का हो दुहां हथा नो चेहरे अग्गे करत के कामबदा तेहरानी विच बच्चन दा दाओ सोचदा ही सी के दुर्गा रूपी सुन्दरी ने तुलवे हथा दा एक अजेहा वार कीता के सरदार दे मुड़े तो लैके लक तिक जनेऊं वांग दुसार पार चीर पैगया और दुष्ट नाशुकरे दी लोध तरती पर तडफन लगी सुन्दरी बहातर सुन्दरी तर्मी सुन्दरी पलो पली विच नजरो ओले हो गई साई हुरी भी थोड़ी दूर जाके तंबा लाहया ता कच्छेहरा निकलेया चोगा लाया ता कुड़ता कमरकसा ते तलवार जिसी गुथला खोल दस्तार सजाई तद काया ही पलट गई कित्थे साई जी सन कित्थे बिजला सिंग जी बन गए हुण आप पत्तन ते नाके कोल पहुंचे जित्थों सारा खाल सा पार हो चुका सी बलवन्त सिंग आर सारे सिख जो सुन्दरी दी पाल दस-दस कोह तक कराई सन निराश मुडाई सन बिजला ने सुन्दरी दा सारा हाल दसेया उसे वेले बलवंत सिंग ते दस कहोर सिंग पाल करन ओस रुखनू गए जिदर बिजला सिंग ने पता दिता सी की सुन्दरी गई है ते बाकी फाउज नदी दी उत्तर पच्छों दे रुखनू तुर पई कांड बारवा पिछली अग दूनी हो मच्ची असल वेच नादर दे हमले दे बाद खान बहादर ने 1796 तो 1801 बिकर्मी तक सिंग दी कतलाम जारी रखी सी पिंड दे चौदरियानों हुकम सी के जित्थे सिंग मेले मरवादेओ ते कर बार जिमी जब्त कर लेओ गश्टी फाउज इलाकेयां विच सिंगानों मारन वास्ते फिरन लगी तवारीख ते पुराने ग्रंथा नों पढ़के सरीर कम उठदा है जो जो कहर उस समय खाल से ने बहादरी नाल सहारे लेखनी लिखनी लिखनी सगदी अक्खां पढ़ नहीं सगदियां कान सुन नहीं सगदे पिंडी ते शेहरी सिख मारे गए मुखबरियां दा बजार डाडी रौनक पुर हो गया सिखां दे फडवाउन वालेयां नों चोखे चोखे इनाम मिल दे पर वाह वाह खाल सा चवेया नहीं फड़े गए ता हस हस के मरे अनेका शेहरां पिंडा नों चढ़ चढ़ के जंगला विच पहाणा विच जावसे और प्यारे तरम दी खातर असेह ते अकेह कश्ट सहारे आइथों तीक के सिंगा दे जथे जो गश्टी फौज दे काबू चढ़ जान दे ता लहौर लेया के तसीह दे के मारे जान दे चर्खडियां ते चाड़ना ते अनेका कश्ट देने लहौर सिंगा दे सिरा नाल खूँ परे गए ते बुर्ज उसारे गए एनी दिनी ही दर्बार सहेव विच मसा रंगड बेयत भी कर रहा सी जदो के मताव सिंग ने आके उस दा सिरवड लेा सी दर्बार सहेव दे इर्द गिर्द फौज दा पेरा रहन्दा सी के कोई सिख मंदर विच ना आउना पावे क्योंकि एह एक कहावत चली आउन्दी है के एक दिन नवाब लाहाओर ने सिखा दे अईडे बली होन दा अर्तरम ना छड़न दा कारण पुछिया तद किसे जोतशी ने दसेया के एह लोग अमरित छग दे हन एहना दे गुरु वड़े ओलिया सन ओना दा अमरित पी के एह अमर हो जान दे हन अते अमरित सर इशनान करके आपने बल दा वादा प्रापत कर दे हन ए गल सुनके ओना ने अमरित सर विच सिखा दा ना उना रोग दिता पर ओ मूरक की जानन सिख कच्ची मिट्टी दे कड़े होए नहीं सन एना दे मन फॉलाद ना लोबी करड़े ते पत्थर ना लोबी पीड़े हन खाल सा रात नो चोरी शनान कर जाया करन नोट शुकर है के होन पंथ ने अवाज सुनी ते पासा परते आ ते नवी जागरत आई चीफ खाल सा दीवान दा प्रचार जोर पकड़ गया ते एह बुत सन 1904 इसवी विच उठा दिते गए इस अवस्थान वेख के एक दिन एक तुरुक आउदेदार ने बोली मारी के जे सिंग हन ता दिन दिहाडे आके नाउन रात गिदना वांगू के वांदे हन एह बोली जद सिखाने सुनी ता अगब पुखा हो गए सुखा सिंग नाम में एक सिंग सी जो पहले आपने पिंड विच वजदा सी अर तुरुकां दे जुल्म तो दर्दे ओस दे मापयाने ओस दी बेहोशी विच ओस दे केश का तरा दिते सन सुखा सिंग एह अनर्थ देख के आतम का आतकरन लगगा सी के एक सिखने के हा शहीद होके मर अजाई मौत क्यों मरदा है तदो ही सुखा सिंग साड़े सरदार शाम सिंग दे जथे विच अपड़या सी ते सरदार पासों मुड अमरित छक के अजेहा पक्का वहादर सिंग हो गया सी के ओस दियां बहादरियां दी पंथ विच ताक पैगई सी ऐथों ताई के पंथ ने उसनू एक जथे दा सरदार थाब दिता सी सो ए बहादर हाकमा दा मेहना सुन के एक वेर दिन दीवी श्री अमरित सर इसनान करन गया सी पहरे दी फाज ने सामना कीता ता इस अकिले ने कईयां दे आहू लाहे और जीऊंदिया निकल गया इस गल ते शरम खाके हाकमा ने श्री अमरित सर जी दे ताल विच मिट्टी पाके पर दिता और नाउन दी कोई वा न रहन दिती 1902 बिकर्मी विच खान बहादर मोया ते यहिया खान ने हकूमत समाली एस ने प्यो तो वद अत चाई अजेहा पे आनक हाल खाल से दा उस समय सी के कखवी वैरी हो रहे सन हुण आपनी कथा दी लड़ी फेर जोड़ दे हाँ जद सुन्दरी कोड़े ते चड़के नठी है तद पत्तन तो अग्गो दी किड़ी वित पर होके निकल गई ते एस नो खाल से दा दल किते न मिलिया क्योंकि एस नो रस्तियां दा पता मालूम नहीं सी हुण कदम कदम ते एस संसा उत्पन हुंदा सी के वैरी मेरे मगर आए के आए कोड़े चड़ी जान दी मुड़ मुड़ पिछे वेख दी और दिल विच शोक कर दी के कटार उस सिपाही दे टिड़ विच रही जैसनू पहाड़ी उत्ते मारया सी अर तलवार उस अमीर नाशुक्रे दे पेट पास सुटी कोई हत्यार नाल ना ले आई जे कोई मामला आबनेया ता की करांगी फिर जी विच एह सोच दी के जिस गुरु गोबिंध सिंग जी ने एड़े कश्टां विच चो कड लिया है ओ हर वेले सहाई हन मैं क्यों डोलना इस सिंग्णी दा जिगरा केहा हौसले वाला सी पेटों पुखी सफर दी थक्की टुटी होई कैद दे असे कश्टां तो हुटी होई पर आवादे विचोडे तो काबरी होई ओजाड बिया बान विच इकल्ली पटक दी होई गुरु जी नू आपना सच्चा सहाई जान के दिल दी कुदर्ती निरास करन वाली दिल चवी नू विचार नाल जित रही है कुछ दूर जाके अचानक एक छम्व निर्मल जल्दा दिसेया जिस दे किनारे रंग रंग दे पंची कलोल कर रही सन निर्मल जल्द वेख के सुन्दरी ने बेवसी होके कोडे तो उत्तर के उसनो एक बूटे नाल बनेया जरा सस्ता के इशनान किता और कुछ जल छकिया फिर जब जी सैव्दा पाठ किता हजारे दे शब्द पड़े प्रार्थना कर दी होई अजीही मगन होई के मानो पत्थर दी मूर्ती बैठी है मुरगाबियां ते सारस और कई तरा दे पंखी उस दे अलिद वाले निर्पैफरन लग पे इस दशा विच ओस नो कोई चार पंजकडियां बीद गईयां पर सुन्दरी नो एक पल जिनना भी ना पासया क्योंके ओ एकागर होई सुखोपती ते आतम आनंद दे रलवे रंग विच टिक गई सी दुनिया दे सारे दुखडे ऐस वे ले पूल गई सन नाम दी खिच करके टिकी होई सुन्दरी आप सी या गुरु महराज सी जेहना विच ओस दी सुर्ती लग रही सी इस दशा विच ओ सुन्दरी दी जाग एक बंदूक दी गोली दी अवाज नल खुली अखां खुलियां तकी वेख दी है के चंब दे दूजे कंडे दस वी सवार शिकार खेड रहे हन ओना दी गोली सुन्दरी दे कोलों दी एक गिट पर फरक ते सरर कर दी लंग गई सी और इस दे नेडे एक सुरखाव नो फुंड गई सी एक वेख के सुन्दरी कब राके उठी छेती नाल कोड़ेते चड़ी और दूरों ताणन लगी के एक काउन हन ता पचाणियां के ओह तुरक हन और ओहना दे विच ओह हाकम भी है जिसने सुन्दरी नो बिपता विच काट सिटे आ सी सुन्दरी कंबी फिर कुछ सोची अर दिल करड़ा करके कोड़े नो अड़ी लाके हवा हो गई शिकारी आपनी था हैरान सन के मुरगाबियां दे जुंड विच्चों एह केड़ा राज हंस निकलाया हर्यानगी दे मारे नाले बंदूग नाल फंडे शिकार नो हलाल करन दी नियत तार के कोड़े नो अड़ी लाके और उस पास आए दे नाले सुन्दरी नो नस्दे आवेख के आपनी हर्यानगी मठी करन लई पिच्छे दोड़े और उस दे कोड़े नो कुछ दूर जाके रिया हाकम ने सुन्दरी नो पच्छानेया और बेवसा होके बुलेया शुकर खुदावंद करीम दा जेने एस तरह मेल करा दिता शुकर है लख लख शुकर है एक एंदा ही कोड़े ते बेहोश जेहा हो गया सारे साथी अचंबत खड़े सन सुन्दरी चार चुफेरेओं किरी होई परिशान मन नाल आपनी नवी अपदानू वेख रही सी हाकम ने फिर अखा खुलियां अर किहा तेरा जनम के ना काफरां दे होया आग कहीं बहातर है कोड़े पर किही रान पटड़ी जमाई उड़ दी रही है मरदानू परे सिटदी है बेशक एस शाहरू सुन्दरी बेगम बनाउन दे लाइक है पर पता नहीं मैथो क्यों डर्दी है सुन्दर ता मैवी हां खबर इस गलो नस्ती है के एस दा मन ऐस तरा खुले फिरन नू चाउंदा है के हरना वांग बना विच चौकडियां पर दियां फिरां पर मेरे मैलां विच परदे दी कैद है हम ठीक है ठीक बुझया है तुसी काबरो ना मैं तहा नू दिलों प्यार करदा हां मैं शायर हां जट गवार नहीं चलो हून शहर ले चलिये एक कह के हस प्या सुंदरी इस वेले बात चीत नू नहीं सुन रही सी अखा मीटी प्राड़ना कर रही सी के है अकाल पुरक इस वेले थम्मा विच चो बॉड़ो और मेरे तरम दी रख्या करो कोई आसरा आप दी किरपा बनना नहीं है एस प्रकार दी प्राड़ना डूंगो और एकागर चित्तों अजे ही निकली के करतार दे चरना विच अपड़ी और बंद अखां विच ही सुन्दरी नू आपने प्रा और कुछ सिखादा दर्शन होया के कोडेयां ते सवार चले आ रहे हन और अकावश विच्चों वीर वे ऐस पासे ए दुहाई एड़ी कड़कवी अवाज विच निकली के कोडे तक तरबग उठे और सुन्दरी दियां अखां भी कुल गईयां की वेखदी है के सचमुच वीर जी कई सिखा सणे कोडे सुटी आ रहे हन और दुहाई सुनके होर भी हवावांगो उड़े ह आख दे फोर वेच बहादर पॉंचे एक छोटी जी ही लड़ाई मुगला दे सिखा दी हुई दो मुगल मुए बाकी दे जाना बचा के नस गए अर तरमी सुन्दरी दी पत करतार ने रख ली हर जुग जुग पगत उपाया पैज रखदा आया राम राजे पैन प्रा कोडेया तो उत्तर के अजेहे विछड के मिले के दोहा दिया अखा तो मैं नीर वहे वह चल्ले जीयो